Hello everyone, welcome back to my channel Shreya kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही healthyrecipe. ये आप देख सकते हैं, ये मैंने बनाया है आंवले का मुरब्बा। ये देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है और इसे मैंने बहुत ही आसान तरीके से बनाया है, तो आप वीडियो को फुल वॉच करें। सबसे पहले क्या करना है, मैंने देखिए आंवले को भिगो लिया था, 24 घंटे के लिए मैंने इसको भिगो दिया था नॉर्मल पानी में। मैंने इसमें कोई फिटकरी या चूना कुछ भी नहीं डाला है। अब हम इसे पानी से बाहर निकाल लेंगे। तो ये देखिए पानी से बाहर मैंने निकाल लिया है। इसके बाद हम इसे स्टीम करेंगे। सिर्फ 5 से 6 मिनट के लिए आपको स्टीम करना है। तो मैंने कढ़ाई में पानी डाल दिया है, उसके ऊपर हम ये जाली वाला प्लेट रख देंगे, इसी में स्टीम करेंगे। तो सारा आंवला एक एक करके इसमें डाल देना है आपको। तो इस तरीके से देखिए सारा आंवला मैंने डाल दिया है। बहुत देर तक नहीं आपको इसको स्टीम करना है, बस 5 से 6 मिनट बहुत है। तो अब मैं इसे ढक करके 5 से 6 मिनट के लिए ऐसे ही रख दूंगी गैस पर। 5 से 6 मिनट हो गए थे, तो अब हम इसे एक बार चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर चाकू की सहायता से चेक करके मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये स्टीम हो चुका है अच्छे से। तो अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। इसके बाद ये सारा जो है आंवला बाहर निकाल लेंगे और इसको थोड़ा सा ठंडा करेंगे। तो मैं इसे अब बाहर निकाल लूँगी। ठंडा करने के बाद यहाँ पर देखिए मैंने एक फॉग लिया है, इसको इस तरीके से आपको ये देखिए ग्रिल करना है। इस तरीके से आप इसमें छेद कर दीजिए जितने भी आंवला है सब में। वो हम इसलिए करते हैं कि जब हम इसको चीनी के साथ पकाएं तो चीनी का जो रस है वो इसके अंदर चला जाए और आंवले के अंदर का जो जूस होता है वो चीनी के साथ मिक्स हो जाए, तो टेस्ट भी अच्छा आता है। और आंवले का जो कड़वापन होता है वो भी चीनी के साथ मिक्स हो जाएगा, तो ये कम कड़वा लगेगा, ज़्यादा कड़वा नहीं लगेगा। तो इस तरीके से सारे आंवलों को आपको ग्रिल कर लेना है फॉक की सहायता से। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। गैस की फ्लेम ऑन कर लिया है। यहाँ पर मैंने कढ़ाई रख दिया है, आप चाहें तो किसी और बर्तन में भी इसे बना सकते हैं, मैं कढ़ाई में ही बना रही हूँ। जितना आंवला था उतना ही आपको चीनी भी लेना था। 1 किलो के करीब आंवला मैंने लिया था, तो चीनी भी हम उतना ही डालेंगे इसमें। तो ये देखिए चीनी मैंने डाल दिया है, दोनों की मात्रा बराबर ही होनी चाहिए। और गैस की फ्लेम आप लो ही रखिए। इसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, आधा कप के करीब आपको इसमें पानी डालना है सिर्फ चीनी को मेल्ट करने के लिए।
मिक्स कर लेंगे इसको। अब देख रहे हैं चीनी भी धीरे धीरे थोड़ा पिघल रहा है। तो अब हम इसमें आंवला को भी डाल देंगे और दोनों को एक साथ मिक्स करेंगे। तो ये मैंने आंवला भी डाल दिया। मिक्स करने के बाद हम इसे कम से कम आधे घंटे के लिए ऐसे ही पकाएंगे। लो फ्लेम पर आप इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए, ये चीनी के साथ अच्छे से पक जाएगा आंवला। जितनी देर तक ये पकेगा उतना ही इसका कलर अच्छा आएगा और ये सॉफ्ट भी बनेगा मुरब्बा हमारा। तो चीनी अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, ऐसे ही इसको पकाएंगे। कम से कम आधे घंटे के लिए आपको पकाना है और बीच-बीच में हम चेक भी करते रहेंगे। तो ये देखिए, जो आंवले के अंदर का जूस होता है वो भी अब बाहर निकल के चीनी के साथ मिक्स हो रहा है, आप देख सकते हैं। अब हम डालेंगे इसमें तीन से चार elaichi. elaichi से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, तो आप elaichi ज़रूर डालिए। मैं ऐसे ही तोड़ करके इसमें चार elaichi डाल दी हूँ। अब हम इसको ऐसे ही पकने के लिए छोड़ देंगे। तो ये देखिए, ये कितना पतला हो गया है। अब जो हमने इसमें चीनी डाला था वो भी और आंवले का जो जूस है दोनों साथ में मिक्स हो रहे हैं अच्छे से। तो आधे घंटे बाद हम फिर से चेक करेंगे इसे। तो ये देखिए, आधे घंटे तक मैंने ऐसे ही गैस पर इसको रख दिया था। आधे घंटे बाद आप देख सकते हैं इसका कलर कितना चेंज हो गया है और ये अच्छे से अब पक भी गया है। तो अब हम इसे जो है क्या करेंगे, गैस की फ्लेम ऑफ करके ऐसे ही चार से पाँच घंटे के लिए छोड़ देंगे। चार से पाँच घंटे बाद आपको हम चेक करके दिखाएंगे। ये देखिए, चार से पाँच घंटे के लिए मैंने ऐसे ही रख दिया था। तो जो चीनी था वो आंवले के साथ अच्छे से मिक्स हो गया है और ये मुरब्बा हमारा रेडी हो चुका है।
अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, बहुत ही आसान तरीके से मैंने बनाया है बिना किसी झंझट के ये आंवले का मुरब्बा। आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करें और बहुत ही टेस्टी बना है ये। आप चाहें तो इसको थोड़ा और पतला भी बना सकते थे, लेकिन मैंने इसका जो चीनी मैंने डाला था बहुत देर तक पकाया है तो ये और गाढ़ा हो गया है। अब इसे जो है किसी कांच के बर्तन में रख करके आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कांच का बर्तन लिया है, मैं इसी में इसको रखूँगी। तो अगर आपको ये आंवले के मुरब्बे की recipe पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये recipe कैसी लगी। और ये देखिए, मैं एक दिखाती हूँ आपको ये कितना सॉफ्ट बना है, बहुत ही टेस्टी बना है मुरब्बा। तो आप इस तरीके से एक बार मुरब्बा ज़रूर ट्राई करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।